हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रचना बंसल। मैं आप लोगों को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर पढ़ा रही थी Alcohols, Phenols And Ethers. ठीक है, इसके अंदर हमने Alcohols पढ़ लिया था। नेक्स्ट हम देखते हैं dihydroxy and trihydroxy derivative. Alcohols के अपन ने मोनोहाइड्रोक्सी डेरिवेटिव पढ़ लिया था, अब इसके अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं डाईहाइड्रोक्सी एंड ट्राईहाइड्रोक्सी डेरिवेटिव। तो डाईहाइड्रोक्सी डेरिवेटिव इसके अंदर आता है इथाइलिन ग्लाइकॉल। इसको हम क्या बोलते हैं, इथाइलिन ग्लाइकॉल या फिर ग्लाइकॉल भी बोलते हैं। इसको वन टू, इसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा, वन और टू, वन टू एथेन है, टू कार्बन का एथेन डाइऑल। ठीक है, अब इसकी प्रिपरेशन देखते हैं हम। प्रिपरेशन के अंदर फ्रॉम इथीन के साथ, ये क्या है, इथीन, इथाइन, सॉरी इथीन ही तो है। ठीक है, इसकी अगर हम एल्कलाइन के एम एन ओ फोर के प्रेजेंस में रिएक्शन कराएं तब अपन को क्या मिलेगा, इथाइलिन डायोल। ठीक है, या फिर हम ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड की प्रेजेंस में क्या करा दें और वाटर की प्रेजेंस में हाइड्रोलाइसिस करा दें तो क्या होगा, इथाइलिन ग्लाइकॉल मिलेगा। या फिर हम सिल्वर की प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन करा दें और फिर हाइड्रोलाइसिस करा दें तब अपन को इथाइलिन ग्लाइकॉल मिलेगा। या फिर हम पर एसिड्स की प्रेजेंस में रिएक्शन कराएं तब भी अपन को क्या मिलता है, इथाइलिन ग्लाइकॉल मिलता है। अब फ्रॉम ग्लाइऑक्सिल के साथ किस तरीके से मिलेगा, तो ये क्या है, glyoxal, C H O C H O, ये क्या है, ग्लाइऑक्सिल है। अब इसकी प्रेजेंस में हम क्या करेंगे, lithium aluminium hydra lithium aluminium hydride के द्वारा क्या कराएंगे, रिडक्शन कराएंगे। ग्लाइऑक्सिल की लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड की प्रेजेंस में क्या कराएंगे, रिडक्शन कराएंगे, तब अपन को क्या मिलता है, इथाइलिन ग्लाइकॉल मिलता है। अब किस तरीके से मिलेगा, इसके अंदर C double bond O H है, इस तरीके से देखिए, यहाँ पर क्या है, एक मिनट, यहाँ पर C double bond O H, ठीक है, फिर C double bond O H, यही तो है, है ना। अब इसके अंदर ये वाला जो डबल बॉन्ड है, ये वाला डबल बॉन्ड यहाँ पर क्या होगा, रिडक्शन होगा। ठीक है, एक हाइड्रोजन ऊपर और एक हाइड्रोजन नीचे, एक हाइड्रोजन इधर और एक हाइड्रोजन इधर जुड़ जाएगी, रिडक्शन। लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड की प्रेजेंस में क्या होगा, रिडक्शन होगा। तो अब देखिए इसके अंदर यहाँ पर क्या रह गया, सिंगल बॉन्ड, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड, यहाँ पर भी सिंगल बॉन्ड रह गया, और यहाँ पर क्या आ गया, देखिए C H two O H, C H two O H. ठीक है, नेक्स्ट आप लोगों का आता है किसके द्वारा, फ्रॉम इथाइलिन डाइक्लोराइड के द्वारा। किसके द्वारा, फ्रॉम इथाइलिन डाइक्लोराइड के द्वारा। ये एक लैब मेथड है। इसके अंदर देखिए सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी, NaOH की प्रेजेंस में रिएक्शन हो रही है और NaCl के दो मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएंगे और क्या बन जाएगा, इथाइलिन ग्लाइकॉल फॉर्म हो जाएगा। अब सिल्वर एसीटेट के द्वारा रिएक्शन कराई जाएगी, तब AgCl का प्रेसिपिटेट बाहर निकल जाएगा, मतलब AgCl की फॉर्म में ये Cl Cl निकल जाएंगे और इसकी जगह क्या आ जाएंगे, एसीटेट ग्रुप आ जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद इसका हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो यहाँ से H और यहाँ पर H और यहाँ पर OH और यहाँ पर OH, तो ये क्या बन गया, C S C C double bond OH, acetic acid और इथाइलिन ग्लाइकॉल, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर आता है from ethylene diamine. From ethylene diamine के द्वारा किस तरीके से बनाएंगे हम, इसकी रिएक्शन किससे कराते हैं, नाइट्रस एसिड के साथ, HNO2 के साथ रिएक्शन कराते हैं, तब अपन को क्या मिलता है, इथाइलिन ग्लाइकॉल मिलता है। यही तो बताया था, जब सिंपल था अपना मोनोहाइड्रिक था, उसकी रिएक्शन अपन ने किससे कराई थी, HNO2 के साथ, तब अपना क्या था, HNO2 की जगह, सॉरी NH2 की जगह क्या आया अपना, OH ग्रुप आ गया था, ठीक है। अब इंडस्ट्रियल मेथड के अंदर हम देखते हैं कि इथाइलिन की रिएक्शन, ये इथाइलिन है, इसका ऑक्सीडेशन करा रहा करा रहे हैं हम सिल्वर की प्रेजेंस में और 400 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर, तो अपन को क्या मिलेगा, इपॉक्साइड रिंग मिल जाएगी। इसको क्या बोलते हैं, इपॉक्साइड रिंग बोलते हैं, ठीक है। इपॉक्साइड रिंग मिल जाएगी और इसका हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तब क्या मिलेगा, अपने को इथाइलिन ग्लाइकॉल मिल जाएगा, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज के अंदर देखते हैं हम कि ये कलरलेस होता है, कलरलेस लिक्विड है और विस्कस लिक्विड होता है, ठीक है। इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, 197 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और ये कैसा होता है, स्वीट होता है, टेस्ट में कैसा होता है, स्वीट होता है, लेकिन पॉइजनस होता है, मीठा जहर होता है, ठीक है। Used as a anti freezing agent, किसकी तरह यूज में लिया जाता है, एंटी फ्रीजिंग एजेंट की तरह यूज में लिया जाता है। तो नेक्स्ट इसके अंदर आता है केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर हम देखते हैं सबसे पहले एसिडिक कैरेक्टर, तो यहाँ से मेटल के साथ रिएक्शन करके ये क्या करेगा, H2 gas निकालेगा और क्या बनाएगा, यहाँ पर OH, यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा, यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा, इसकी जगह क्या आ जाएगा, यहाँ ऑक्सीजन नेगेटिव Na positive, मतलब यहाँ पर ऑक्सीजन नेगेटिव और Na positive बन जाएगा, ठीक है। Reaction with HI hydrogen halide के साथ, रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या आता है इसका, HI की सबसे ज्यादा, फिर HBr की, फिर HCl की, ठीक है। अगर हम इसकी रिएक्शन किसके साथ कराएं, HCl के साथ, तो ये दोनों ग्रुप सब्स्टिट्यूट सब्स्टिट्यूटेड होंगे और क्या आएगा यहाँ पर, OH ग्रुप की जगह Cl आ जाएगा, यहाँ पर भी Cl आ जाएगा, ठीक है। तो क्या बन गया, डायहेलाइड्स फॉर्म हो गए, ठीक है। नेक्स्ट इसकी अगर रिएक्शन किसके साथ कराई जाती है, हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ कराई जाती है, तब वापस वही आयोडीन आयोडीन आ जाएगी, लेकिन जब ये कंपाउंड फॉर्म होता है ये कैसा है, अनस्टेबल है, तो इसके अंदर क्या होगा, आयोडीन रिएक्टिव बहुत ज्यादा है तो ये आयोडीन की फॉर्म में निकल जाएगी, I2 की फॉर्म में निकल जाएगा और यहाँ पर क्या बन जाएगी, इथाइलिन बन जाएगी। फिर वापस HI तो अपने पास बहुत सारा है, वापस HI के साथ रिएक्शन होगी, तब यहाँ पर हाइड्रोजन ऊपर हाइड्रोजन और नीचे आयोडीन जुड़ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, C H three C H two आई बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों का आता है रिएक्शन विद PCl5 या फिर PX5, मतलब फॉस्फोरस पेंटाहेलाइड के साथ रिएक्शन कराते हैं। तो देखिए फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ रिएक्शन कराई गई है तो OH की जगह क्या आ गया, Cl आ गया, और OH की जगह Cl आ गया, ठीक है, डाइहेलाइड फॉर्म हो गए, ठीक है। अब इथाइलिन ग्लाइकॉल की रिएक्शन किसके साथ कराई जा रही है, फॉस्फोरस और आयोडीन के साथ कराई जा रही है, तो वही अनस्टेबल कंपाउंड बन रहा है, डाइहेलाइड बन रहा है ना, ठीक है। तो जो कि अनस्टेबल है, आयोडीन का है इसीलिए अनस्टेबल है, क्योंकि आयोडीन बहुत ज्यादा रिएक्टिव होती है, ठीक है। तो माइनस आई टू निकला और क्या बन गया, इथाइलिन मॉलिक्यूल फॉर्म हो गया। अब इसके अंदर एस्ट्रिफिकेशन देखते हैं, एस्ट्रिफिकेशन किसकी प्रेजेंस में होगा, इसके अंदर अल्कोहलिक ग्रुप है और साथ में क्या है, एसिड है, ये एसिड है, C S C C double bond O H, acetic acid है। अब इसके अंदर से क्या निकलेगा, H, और इसके अंदर से दो OH मॉलिक्यूल निकलेंगे, तो मतलब दो H2O molecule निकल गए। और किसकी प्रेजेंस में हो रही है, एसिड की प्रेजेंस में हो रही है, कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में हो रही है। तो अब इसके अंदर क्या बनेगा अपना, देखिए इधर इथाइलिन डाई एसीटेट फॉर्म हो गया, ठीक है। अब ऐसे ही HNO2 के साथ रिएक्शन कराते हैं तब अपना क्या बनता है, यहाँ से हाइड्रोजन हाइड्रोजन निकलेगी तो इथाइलिन डाई नाइट्रेट फॉर्म हो जाता है, जो कि बहुत ही कैसा है, कैसा है, बहुत ही एक्सप्लोजिव नेचर का है, ठीक है। अब इसके अंदर इसकी जो एसिड का डेरिवेटिव था कौन सा, एसाइल क्लोराइड, इसके साथ रिएक्शन कराते हैं तो वापस वही दो HCl molecule निकल जाएंगे और एस्ट्रिफिकेशन हो जाएगा, इथाइलिन डाइएसिटेट बन जाता है। इसको बोलते हैं एसिटाइलेशन, ठीक है। डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन के अंदर क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा। तो देखिए 500 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर इसको गर्म करते हैं इथाइलिन ग्लाइकोल को, तो इसके अंदर से वाटर मॉलिक्यूल निकल कर यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा और ये दोनों बॉन्ड कैसे बन जाएंगे, C H two C H two bond O, तो ये क्या बन गई, इपॉक्साइड रिंग बन गई। अब इसको अगर एनहाइड्रस ZnCl2 की प्रेजेंस में गर्म करते हैं तो यहाँ से तो क्या निकला, OH निकल गया और यहाँ से एक H निकल गया, ठीक है। तो क्या बना, यहाँ पर डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर क्या बना, यहाँ से तो OH निकल गया और यहाँ से H निकल गया, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, ये वाला बॉन्ड हटके यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, तो यहाँ C H two double bond C H O H बन गया। फिर इसके अंदर क्या हुई, टोटोमेरिज्म हुई। देखिए किस तरीके से टोटोमेरिज्म हुई, C H two C H two double bond C H और ओ एच, ठीक है। अब इसके अंदर देखिए यहाँ पर ये वाला जो हाइड्रोजन है वो तो यहाँ शिफ्ट होता है, तो सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ का बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो सी एच ओ बन जाएगा, एल्डिहाइडिक ग्रुप बन जाएगा। तो यहाँ पर जो टोटोमेरिज्म हो रही है वो कौन सी हो रही है, कीटो इनॉल टोटोमेरिज्म। तो देखिए ये इनॉल फॉर्म है, ये कीटो फॉर्म है, ठीक है। अब इसके अंदर कंसंट्रेट HNO3 की प्रेजेंस में रिएक्शन हो रही है H3PO4 की प्रेजेंस में, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्या होता है, दो इथाइलिन के मॉलिक्यूल, सॉरी दो इथाइलिन ग्लाइकॉल के मॉलिक्यूल आपस में रिएक्ट करते हैं, C H two C H two O H, ठीक है, और इधर भी OH, किस तरीके से देखिए। अब प्लस एक और देखिए, इधर देखिए एक और इथाइलिन ग्लाइकॉल का मॉलिक्यूल, देखिए इस तरीके से C H two C H two O H, ठीक है। यहां से वाटर मॉलिक्यूल निकल गया और अपना क्या बन गया, O H C H two C H two O C H two C H two O H, ये वाला कंपाउंड फॉर्म हो गया। देखिए यहां से वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, देखिए यही तो बन रहा था अपना, देखिए इसके अंदर यहां पर यही बन रहा है ना, C H two C H two O H O C H two C H two O H, ठीक है। अब अगर हम इसकी रिएक्शन किसके साथ कराएं, कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में रिएक्शन कराई जाती है, तब अपना क्या बनता है, देखिए इसके दो मॉलिक्यूल किस तरीके से लें अपन, एक मिनट, देखिए ये CH2 है, ये CH2 है, ठीक है, इसका OH और इसका OH, ठीक है। दूसरा मॉलिक्यूल लिया CH2, मतलब इधर से दो मॉलिक्यूल H2O के निकलेंगे, OH और OH, ठीक है, ये दूसरा लिया। अब इसके अंदर एक का OH और एक का H, इधर से भी H2 निकला, तो अपने को ये वाला कंपाउंड फॉर्म हो गया। दो मॉलिक्यूल H2O के निकले, इसमें एक मॉलिक्यूल H2O का निकला, इसमें भी एक मॉलिक्यूल H2O का निकला, ठीक है, देख लीजिए। अब ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन किसकी प्रेजेंस में हो रहा है, डाइल्यूट HNO3 की प्रेजेंस में, ठीक है। डाइल्यूट HNO3 की प्रेजेंस में रिएक्शन होगी तब ऑक्सीडेशन होगा। तो देखिए ये क्या है, एक तरीके का अल्कोहलिक फंक्शनल ग्रुप है। तो अगर ये पहले ऑक्सीडाइज होता है, एक बार ऑक्सीडाइज होगा मतलब माइल्ड ऑक्सीडेशन रिएजेंट लिए जाएंगे, तो किसके अंदर होगा, एल्डिहाइडिक ग्रुप CHO के अंदर चेंज होता है, ठीक है, एल्डिहाइडिक ग्रुप के अंदर। देन फर्दर और ऑक्सीडेशन होता है, तब किसमें चेंज होगा, ये ऑक्सैलिक एसिड के अंदर चेंज हो जाता है। और फर्दर ऑक्सीडेशन होगा तब किसके अंदर चेंज हो जाएगा, ये CO2 और H2O के अंदर चेंज हो जाता है। अब देखिए इसके अंदर डाइल्यूट HNO3 की प्रेजेंस में कहाँ तक हो रहा है, सिर्फ यहाँ तक ऑक्सीडेशन हो रहा है और क्या मिल रहा है अपने को, ऑक्सैलिक एसिड मिल रहा है। अब बाय HIO4 पर आयोडिक एसिड की प्रेजेंस के अंदर तो और या फिर लेड टेट्रा एसीटेट की प्रेजेंस के अंदर क्या होगा, यहाँ से बॉन्ड का क्लीवेज होगा, देन अपना क्या हुआ, बॉन्ड का क्लीवेज हुआ तो CHOH बना, फिर इसका ऑक्सीडेशन हुआ तो क्या बन गया अपने को, क्या मिला, देखिए यहाँ पर अपने को क्या मिला, देखिए इसमें यहाँ से बॉन्ड का क्लीवेज हुआ और देन अपने को क्या मिले, दो फॉर्मेल्डिहाइड मॉलिक्यूल मिल गए, क्योंकि ये प्राइमरी प्राइमरी थे, वन डिग्री वन डिग्री थे, तो अपने को फॉर्मेल्डिहाइड फॉर्म हो गए। नेक्स्ट आप लोगों का आता है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन क्या होता है, जिसके अंदर एक मतलब बहुत बड़े बड़े मॉलिक्यूल आपस में मिलते हैं और एक छोटा मॉलिक्यूल निकालते हैं और अपना पॉलीमराइज चेन पॉलीमराइजेशन करते हैं। अब जैसे ये है इथाइलिन ग्लाइकॉल है, ठीक है, दिख रहा है ना, C H two C H two O H O H, ठीक है, और ये क्या है, डाईमिथाइल टर्थेलेट, क्या है, डाईमिथाइल टर्थेलेट, ठीक है। और इसकी वापस एक और मॉलिक्यूल किसके साथ रिएक्शन कराई जा रही है, देखिए किसके साथ कराई गई है, क्या हुआ, C H three O H molecule निकला, इसके अंदर C H three O H molecule निकला है ना, दो मॉलिक्यूल किसके, मेथेनॉल के निकल गए और अपने को क्या मिला, ये वाला पॉलीमर मिल गया। इस पॉलीमर का नाम क्या है, टेरिलीन या फिर डेक्रान बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, टेलिरिन, टेरिलीन या फिर डेक्रान, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों का आता है ग्लाइकॉल की रिएक्शन किसके साथ कराई जाती है, थैलिक एसिड के साथ। ये क्या है, थैलिक एसिड, देखिए ये C डबल बॉन्ड ओ एच और यहाँ पर C डबल बॉन्ड ओ एच है, ठीक है, यही वाला है ना थैलिक एसिड। तो इसकी रिएक्शन किसके साथ कराई जा रही है, इथाइलिन ग्लाइकॉल के दो मॉलिक्यूल के साथ। तो देखिए क्या बना, यहाँ पर C डबल बॉन्ड ओ एच है तो यहाँ पर एस्ट्रिफिकेशन होगा तो हमारा ये वाला मॉलिक्यूल बन गया और आगे ये फर्दर जुड़ते जाएंगे तो क्या बनेगा, ग्लिप्टल बन जाता है। क्या बनता है, ग्लिप्टल बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है ग्लाइकॉल की रिएक्शन किससे कराई जा रही है, हायर कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ। जैसे ये कौन सा है, हायर कार्बोक्सिलिक एसिड वाला कंपाउंड है, इसकी रिएक्शन कराई जाती है तो क्या होगा, एस्ट्रिफिकेशन होगा, तो हमें क्या मिलेंगे, पॉलीएस्टर्स फॉर्म हो जाते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, पॉलीएस्टर। किस तरीके से बना, देखिए इथाइलिन ग्लाइकॉल है, ठीक है, और ये क्या है, हायर कार्बोक्सिलिक एसिड है, ठीक है, और या ये फिर ये क्या है, इथाइलिन ग्लाइकॉल है, इसमें से वाटर मॉलिक्यूल निकला, एक स्मॉल मॉलिक्यूल निकला और ये आपस में पॉलीमराइज हो रहे हैं और क्या बना रहे हैं, पॉलीएस्टर फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। यूजेस ऑफ ग्लाइकॉल, ग्लाइकॉल को किसकी तरह यूज किया जाता है, देखो एंटी फ्रीजिंग एजेंट की तरह यूज में लिया जाता है। देखिए एंटी फ्रीजेस एजेंट के रूप में यूज में लिया जा रहा है। Making terylene fibre, terylene fibre बनाने में देखिए यहाँ पर टेरिलीन फाइबर बन रहे हैं ना, डेक्रन बन रहा है ना, इसके फाइबर बनाने में यूज में लिया जाता है। और साथ में for making glycol dinitrate, glycol dinitrate जो कि बहुत ही कैसा है, एक्सप्लोजिव नेचर का होता है, या फिर डाइऑक्सिन बनाने के रूप में भी यूज में लिया जाता है, जो कि सॉल्वेंट के रूप में यूज लेते हैं अपन ग्रीन केमिस्ट्री के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों का आता है ट्राईहाइड्रोक्सी डेरिवेटिव। ट्राईहाइड्रोक्सी डेरिवेटिव के अंदर देखिए ग्लिसरॉल, जिसको अपन ग्लिसरीन भी बोलते हैं, और इसका आईयूपीएसी नेम होता है देखिए वन टू थ्री, ठीक है। अब इसके अंदर तीन कार्बन की चेन है तो प्रोपेन, ठीक है, propane triol, one two three propane triol, ठीक है। अब इसके अंदर टू तो कैसे होते हैं, वन डिग्री अल्कोहल, और वन कैसा होता है, two degree alcoholic group present होता है, ठीक है। Occurs in oils and fats, oils और फैट्स के अंदर मिलता है। Glycerides are esters of higher fatty acids, क्या होते हैं, esters of higher fatty acids होते हैं, ठीक है। इसके हाइड्रोलाइसिस के द्वारा भी हम क्या बना सकते हैं, क्या बना सकते हैं, ग्लिसरॉल। तो देखिए हायर फैटी एसिड्स कौन कौन से हैं, एक तो पामिटिक एसिड है या फिर स्टेरिक एसिड है, और दूसरा तीसरा है ओलिक एसिड, ठीक है। इसके नेक्स्ट आता है इसकी प्रिपरेशन, हम प्रोपीन से किस तरीके से बनाते हैं वो देखिए। इसकी अगर हम एन ब्रोमोसक्सिनेमाइड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो इसकी एलाइलिक पोजीशन पर क्या हो जाता है, ब्रोमिनेशन हो जाता है। देखिए इसकी एलाइलिक पोजीशन क्या है, इस वाले बॉन्ड की एलाइलिक पोजीशन, ये वाला हाइड्रोजन है, ये वाला हाइड्रोजन ही तो है, ये C H double bond C H two, ठीक है। इसकी एलाइलिक पोजीशन ये वाला हाइड्रोजन है, यहाँ से हाइड्रोजन रिप्लेस होके क्या आएगा, बी आर ग्रुप जुड़ जाएगा। फिर इसकी रिएक्शन किसके साथ कराते हैं हम, ओ एच बी आर के साथ कराते हैं, तब हमारा ओ एच यहाँ जुड़ जाता है और बी आर यहाँ जुड़ जाता है, ठीक है। फिर एन ओ एच की प्रेजेंस में रिएक्शन कराएंगे, एक्वस एन ओ एच की प्रेजेंस में, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ओ एच, क्योंकि एन ओ एच की प्रेजेंस में क्या होगा, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी, तो बी आर इधर आकर जुड़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ये इसको आगे करने के लिए लिखा है, ठीक है। फ्रॉम ग्लिसराइड्स, ग्लिसराइड्स मतलब फैटी एसिड्स जो होते हैं उनके, तो उसकी अगर हम सैपोनिफिकेशन कराते हैं, मतलब एन ओ एच की साथ रिएक्शन कराते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ओ एच आ जाएगा और यहाँ पर एच, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या बन रहा है, बन रहा है ना ग्लिसरीन। अब देखिए इसके अंदर, या फिर हम करते हैं शुगर के फर्मेंटेशन के द्वारा, ठीक है। इसमें PCl5 के साथ रिएक्शन कराई जाती है Na2CO3, Na2SO3 की प्रेजेंस के अंदर। इसमें PCl5 के साथ रिएक्शन कराई जाती है Na2SO3 के अंदर, तो हमें क्या मिलता है, ग्लिसरॉल मिलता है, ठीक है। और अपन को क्या मिलता है, एसिटल्डिहाइड मिलता है।
Physical properties, glycerol is colourless. Glycerol क्या है? कलरलेस है और विस्कस लिक्विड है और स्वीट इन टेस्ट है। कैसा है? मीठा है टेस्ट के अंदर। बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 290 डिग्री सेंटीग्रेड है। और ये किसकी तरह यूज में लिया जाता है? एंटी फ्रीजिंग एजेंट की तरह यूज में लिया जाता है। और इसका प्योरिफिकेशन किस तरीके से किया जाता है? रिड्यूस्ड प्रेशर के अंदर, डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर या फिर वैक्यूम डिस्टिलेशन भी बोलते हैं उसको, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज, इसके अंदर वही सोडियम के साथ रिएक्शन, मेटल के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या होगा इसका, इसका क्या होगा देखिए, यहाँ से हाइड्रोजन रिप्लेस होगा और Na आएगा, यहाँ से हाइड्रोजन रिप्लेस होगा और Na आएगा। यहाँ पर टू Na ही यूज में लिए गए हैं। तो देखिए सबसे पहले वही रिएक्ट करेगा जो मोर रिएक्टिव होगा या फिर जो मोर एसिडिक होगा। तो ये मैं आप लोगों को पहले बता चुकी हूँ, वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री degree के अंदर वन डिग्री सबसे ज्यादा एसिडिक होता है, फिर टू डिग्री होता है, फिर थ्री डिग्री एसिडिक होता है, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों का आता है रिएक्शन विद एच एक्स, मतलब हाइड्रोजन हैलाइड के साथ रिएक्शन। तो देखिए इसके अंदर हम देखते हैं ग्लिसरॉल की रिएक्शन किसके साथ कराई जा रही है, एच सी एल के साथ कराई जा रही है, ठीक है। तब क्या होगा, तब क्या होगा, अपना OH रिप्लेस होके क्या आ जाएगा, Cl, Cl halide group आ जाएंगे, मतलब हाइड्रोक्सी ग्रुप रिप्लेस होके क्या आ जाएगा, क्लोराइड ग्रुप आ जाएंगे। अब इसके अंदर वापस जैसे थ्री एच आई मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन कराई जाती है, तब वही हाइड्रोक्साइड जो ग्रुप है वो रिप्लेस होके क्या आ जाएगा, आयोडीन, आयोडीन, आयोडीन आ जाएगा, ठीक है। लेकिन जो ये कंपाउंड फॉर्म हो रहा है वो कैसा है, अनस्टेबल है। तो यहाँ पर ऊपर से क्या निकल जाएगी, आयोडीन निकल जाएगी, कहीं से भी निकाल सकते हैं, दो आयोडीन मतलब एक ये वाली आयोडाइड और ये वाला आयोडाइड एक आयोडीन की फॉर्म में निकल जाएगा। यहाँ क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। फिर एच आई के साथ रिएक्शन होगी, क्योंकि अपने पास एच आई ऐसा तो नहीं है कि तीन ही है, अपने पास और भी एच आई है, हाइड्रोजन आयोडाइड है, तो वापस और रिएक्शन होगी। तो यहाँ पर क्या जुड़ा, हाइड्रोजन जुड़ा और यहाँ पर आयोडीन जुड़ गया। फिर वापस आयोडीन निकल जाएगा, आयोडीन निकलने के बाद वापस डबल बॉन्ड आ जाएगा। फिर एच आई के साथ रिएक्शन होगी तो सी एच थ्री, यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ जाएगा और यहाँ पर आयोडीन जुड़ जाएगा, ठीक है। अब इस मॉलिक्यूल का क्या नाम हो गया, क्या हो गया, टू आइडो प्रोपेन, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, टू आइडो प्रोपेन। नेक्स्ट है रिएक्शन विद पी एक्स फाइव, मतलब पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन कराते हैं, तब क्या होगा, वही ओ एच, ओ एच मतलब ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा और सी एल, सी एल मॉलिक्यूल आ जाएंगे। वापस फास्फोरस और आयोडीन के साथ रिएक्शन कराते हैं तो अपने को क्या मिलता है, देखिए यहाँ पर फास्फोरस और आयोडीन है, यहाँ पर एच आई नहीं है, तो रिएक्शन तो होगी नहीं। यहाँ पर फास्फोरस और आयोडीन के प्रेजेंस में है तो क्या हो जाएगा, आयोडो आयोडोफिकेशन हो जाएगा, तो आयोडीन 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 आकर जुड़ जाएगी, तो ये वाला अनस्टेबल हो रहा है, तो यहाँ से एक आयोडीन निकल जाएगी, तो क्या बन जाएगा, एलाइलिक आयोडाइड फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। एस्ट्रिफिकेशन, इस बात से तो अपन बहुत अच्छे से जानते हैं, अपन स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं। एस्ट्रिफिकेशन, एस्ट्रिफिकेशन किसकी प्रेजेंस में होता है, एसिड और अल्कोहल की प्रेजेंस के अंदर। तो देखिए ये अल्कोहल है, इसके तीन अल्कोहलिक ग्रुप, इसके तीन एसिटिक एसिड के साथ रिएक्शन करके क्या करेंगे, कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में क्या बना देंगे, एस्ट्रिफिकेशन कर देंगे और क्या बनेगा अपने को, ग्लिसरॉल ट्राई एसीटेट बन जाएगा। देखिए यहाँ से H निकला और यहाँ से OH, तो यहाँ पर एस्ट्रिक बॉन्ड फॉर्म हो गया। एसिटाइलेशन, एसिटाइलेशन मतलब CH3 C double bond O Cl के साथ रिएक्शन हो रही है, ये एसिड डेरिवेटिव्स हैं, ठीक है। इसके साथ रिएक्शन करके ये क्या बना निकालेगा, तीन HCl के मॉलिक्यूल निकालेगा और साथ में क्या बना देगा, ग्लिसरॉल ट्राई एसीटेट निकाल देगा, ठीक है। नाइट्रेशन, नाइट्रेशन के अंदर क्या होगा, इसकी रिएक्शन किसके साथ कराई जा रही है, HNO3 के साथ रिएक्शन कराई जाएगी। HNO3 की प्रेजेंस में क्या निकलेंगे, तीन मॉलिक्यूल वाटर के निकल जाएंगे। 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर टेम्परेचर पर रिएक्शन कराई जा रही है और क्या बनेगा, ग्लिसरॉल ट्राई नाइट्रेट। क्या मिलेगा, ग्लिसरॉल ट्राई नाइट्रेट, जो कि कैसा है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, नाइट्रोग्लिसरीन भी बोलते हैं, इनऑर्गेनिक एस्टर भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, इनऑर्गेनिक एस्टर भी बोलते हैं। और ये कैसा होता है, येलो ऑयली लिक्विड होता है। ये कैसा होता है, येलो ऑयली लिक्विड होता है और पॉइजनस नेचर का होता है। कैसा होता है, पॉइजनस नेचर का होता है, ठीक है। ये क्या है, इनऑर्गेनिक एस्टर, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का रिएक्शन विद ऑक्सैलिक एसिड। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, रिएक्शन विद ऑक्सैलिक एसिड। इसके अंदर देखिए कम टेम्परेचर मतलब 110 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर तो क्या बनेगा, फॉर्मिक एसिड बनेगा, S C double bond O H बनेगा और ग्लिसरॉल बन जाएगा वापस वही, ठीक है। और 260 डिग्री सेंटीग्रेड पर टेम्परेचर पर क्या मिलेगा अपने को, allylic alcohol. 260 degree centigrade temperature पर अपने को क्या मिलेगा, एलाइलिक अल्कोहल मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लिसरॉल, ठीक है। ग्लिसरॉल के ऑक्सीडेशन से क्या, ऑक्सीडेशन किस तरीके से होता है, देखिए अगर इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं माइल्ड कंडीशन के अंदर तो ये वाला ग्रुप पहले ऑक्सीडाइज होकर क्या बनाएगा, CHO। फिर फर्दर ऑक्सीडाइज होगा इस वाले ग्रुप का तो क्या बना देगा, C double bond OH, मतलब एसिड फॉर्म कर देगा। वापस और ऑक्सीडाइज ऑक्सीडेशन कराया तो ये वाला ग्रुप किस में चेंज हो जाएगा, C double bond OH group में। अब जब इसके अंदर ये वाला ग्रुप CHO group में चेंज होता है तो उसको क्या बोलते हैं, ग्लिसरल्डिहाइड बोलते हैं। अगर यही ग्रुप किसमें, एसिड में चेंज हो जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, ग्लिसरिक एसिड बोलते हैं। और ये नीचे वाला ग्रुप भी, ये वाला ग्रुप, नीचे वाला ग्रुप भी और ऊपर वाला ग्रुप भी, दोनों ही किस में चेंज हो जाए, एसिड के अंदर चेंज हो जाए तो इसको बोलते हैं टार्टोनिक एसिड। क्या बोलते हैं, टार्टोनिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का, वापस इस तरीके से ऑक्सीडेशन कराया जाए कि 2 डिग्री अल्कोहल पहले ऑक्सीडाइज हो, ठीक है, तो क्या मिलेगा, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन। फिर इसका फर्दर ऑक्सीडेशन कराया जाए तो 1 डिग्री अल्कोहल भी आपस में ऑक्सीडाइज हो जाएंगे तो क्या मिलेगा अपने को, यहाँ पर क्या मिल रही है, प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल रही है, तो इसको बोलेंगे क्या, मीजो ऑक्सैलिक एसिड। वापस फर्दर ऑक्सीडेशन कराया गया तो इस किस में चेंज हो गया, ऑक्सैलिक एसिड के अंदर चेंज हो गया। अब देखिए किस तरीके से कौन कौन से रिएजेंट किस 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 रूप में चेंज करते हैं। तो देखिए ग्लिसरॉल लिया है अपन ने, ये ग्लिसरॉल लिया है, ठीक है। अब।
इसको डाइल्यूट HNO3 के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, किसके साथ? डाइल्यूट HNO3 के साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा? ग्लिसरिक एसिड। कौन सा? ये वाला ग्लिसरिक एसिड बन रहा है और टार्टोनिक एसिड बन रहा है, ठीक है। अगर कंसंट्रेट HNO3 के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो अपने को क्या मिल रहा है? ग्लिसरिक एसिड मिल रहा है। देखिए ग्लिसरिक एसिड मिल रहा है ये वाला। फिर बिस्मथ नाइट्रेट के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है? Meso oxalic acid. Meso oxalic acid क्या था? देखिए ये वाला, ठीक है। अगर हम ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करा रहे हैं फेंटोन रिएजेंट या फिर फेंटोन रिएजेंट मतलब H2O2 FeSO4 की प्रेजेंस में रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है? ग्लिसरल्डिहाइड, फर्स्ट वाला ग्लिसरल्डिहाइड मिल रहा है और साथ में क्या मिल रहा है? डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन मिल रहा है। देखिए ये वाला डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉर्म हो रहा है। अब इसकी रिएक्शन KMnO4 की प्रेजेंस में, मतलब एसिडिक KMnO4 की प्रेजेंस में रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है? ऑक्सैलिक एसिड फॉर्म हो रहा है, मतलब पूर्ण इसका कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो रहा है। नेक्स्ट आप लोगों का आता है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन के अंदर हम देखते हैं कि ग्लिसरॉल, ये ग्लिसरॉल है अपना, इसके अंदर OH ग्रुप और H group निकलेगा H2O की फॉर्म में, फिर उसके बाद OH ग्रुप और H group निकलेगा। किसकी प्रेजेंस में हो रही है? पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फेट की प्रेजेंस में हो रही है और अनस्टेबल कंपाउंड फॉर्म हो रहा है, ठीक है। अनस्टेबल क्यों हो रहा है? क्योंकि इसके अंदर क्या हुआ, कीटोइनल टोटोमेरिज्म होगी। कीटोइनल टोटोमेरिज्म के थ्रू क्या होगा, ये स्टेबल कंपाउंड के अंदर चेंज हो जाएगा। तो देखिए कीटोइनल टोटोमेरिज्म किस तरीके से होगी, ये वाला जो हाइड्रोजन है वो कहाँ शिफ्ट होगा, इस वाले कार्बन के ऊपर, और ये डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा, तो अपना क्या बन जाएगा, C H two C H C double bond O और यहाँ पर H। ये क्या है, अपना एक्रोलीन फॉर्म हो गया, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, एक्रेल्डिहाइड भी बोलते हैं। और इसकी स्मेल कैसी होती है, फंजिएंट स्मेल होती है। It is called acrolein test. इसको क्या बोला जाता है, एक्रोलीन टेस्ट बोला जाता है, ठीक है। आया समझ में। नेक्स्ट आप लोगों का आता है, ठीक है, टेस्ट फॉर ग्लिसरॉल, ठीक है। नेक्स्ट आता है डस्टन टेस्ट। डस्टन टेस्ट के अंदर देखिए फिनोफ्थलीन लेंगे और बोरेक्स लेंगे, ठीक है। दोनों को मिक्स करेंगे तो अपने को क्या मिलता है, पिंक कलर का सॉल्यूशन मिल जाता है। फिर इसके अंदर हम ग्लाइको ग्लिसरॉल डाल देते हैं। इसके अंदर अपन ने क्या डाल दिया, ग्लिसरॉल डाला, तो ये पिंक कलर जो था वो कैसा हो जाता है, कलरलेस हो जाता है। और फिर जब इसको गर्म करते हैं तब ये वापस पिंक कलर शो करता है, ठीक है। इसको बोलते हैं Duston test. Uses of glycerol. Glycerol क्या है, एक स्वीटिंग एजेंट है, मतलब मीठा बनाने में यूज में आता है। As an anti freeze freezing agent है, ठीक है। As a lubricant in watches, watches के अंदर क्या करता है, लुब्रिकेंट का काम करता है, मतलब जो सुइयां होती हैं उनके बीच में लुब्रिकेंट का काम करेगा। एज अ, ये कैसा है, प्रिजर्वेटिव नेचर का भी होता है, ठीक है। कैसे, किस यूज में लिया जाता है अपन को ये, देखिए एज अ प्रिजर्वेटिव के रूप में भी अपन यूज में लेते हैं in the preparation of explosive like dynamic dynamite के रूप में भी यूज में लिया जाता है, डायनामाइट के रूप में भी ये यूज में लिया जाता है ग्लिसरॉल, ठीक है। तो देखिए आज की क्लास में हमने पढ़ा dihydric alcohol and trihydric alcohol, ठीक है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे फिनॉल, ठीक है। आज की क्लास हम यहीं तक रखते हैं। Thank you.